स्वागत है आप सभी का मेरी एक और नई कमाल की वीडियो में। तो आज की वीडियो कुछ खास रहने वाली है क्योंकि आज हम करने वाले हैं night Camping. तो भाई घर से काफ़ी दूर आ चुके हैं, लिटरली अभी टाइम करीबन रात के नौ बज रहे हैं और अभी हम घर से काफ़ी दूर आ चुके हैं और कुछ इस तरह की लोकेशन है, साथ में अपने संजू भाई। तो आज हम दो लोग हैं, night Camping कर रहे हैं। तो फर्स्ट टाइम है अपना night Camping, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम अपना यहाँ पे टेंट वेंट लगाने का जो प्रोसेस रहता है वो कंप्लीट करेंगे। तो टेंट वेंट सब कुछ आ चुका है, सब कुछ डन है, बस लगाने की देर है। तो जल्दी से अपना ये वाला काम निपटाते हैं। तो अभी ना फ़िलहाल लोकेशन हमने कुछ इस तरह की ढूंढी है, ज़मीन थोड़ी नरम सी है तो ठीक रहेगी, नीचे घास वास भी है तो बस ये ठीक रहेगी। और यहाँ पे हमने खाने पीने का सामान जो भी है सब कुछ ला रखा है भाई, और यहाँ पे गद्दे वद्दे टेंट वेंट सब कुछ है, बस इसको लगाने का जो प्रोसेस है हमने ये कंप्लीट करना है। तो अभी फ़िलहाल ये बैग वैग छोड़ते हैं नीचे और अपने काम पे लगते हैं, क्योंकि उसके बाद फिर हमने लकड़ी वकड़ी भी ढूंढनी पड़ेगी कुछ खाना पकाने के लिए भी। तो सबसे पहले अपने टेंट लगाने का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करते हैं। तो भाई अभी अपना टेंट ये रहा, तो अभी इसको खोलते हैं। तो भाई कहाँ से खुलेगा, अभी फर्स्ट टाइम है भाई अपना टेंट लगाने का, अभी आज से पहले इतना ट्राई नहीं किया है, तो अभी फर्स्ट टाइम है अपना। तो देखते हैं किस तरह से अपना टेंट लगता है, क्या क्या होता है, क्या क्या हमें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं, क्योंकि संजू भाई आज से पहले हमने ट्राई नहीं किया है टेंट वेंट लगाने का ना।
अरे भाई फर्स्ट टाइम तो है।
मैंने देखा ही फर्स्ट टाइम भाई लिटरली। तो अभी इसको निकाल रहे हैं हम। तो भाई ये रहा टेंट, तो अभी इसको रखते हैं साइड में। तो ये रही इसकी कुछ ये छड़ियाँ जिनको कि जोड़ के काफ़ी लंबी होती हैं और इसको इस टेंट पे फंसाना होता है। तो चलिए आपको दिखाते हैं टाइम लैप्स में और टेंट वेंट लगा के आपसे मिलते हैं। तो भाई अपना जो सबसे पहला प्रोसेस होगा, सबसे पहला जो काम होगा वो होगा यहाँ पर उजाला करने का। तो हमने उजाले के लिए क्या किया है कि ये जो बल्ब है चार्जिंग वाला ये ला रखा है। तो अभी सबसे पहले इसको जलाते हैं, क्योंकि भाई सबसे पहले उजाला करना ज़रूरी है। तो कुछ इस तरह से अपना ये जो बल्ब है ये जल चुका है। अब इसको कहीं अच्छी जगह पे ना किसी पेड़ वेड़ पे टिका रखेंगे और उसके बाद अपना टेंट लगाने का जो काम है, जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करेंगे। तो फिलहाल अभी इसको यहाँ पर लगा देते हैं।
तो भाई पीछे देख सकते हो कुछ इस तरह से अपना जो टेंट है वो बन के रेडी हो चुका है, जो कि हमारा 50% काम था। तो ये तो पूरा हो चुका है। अब जो हमारा 50% बचा हुआ काम है वो है लकड़ी ढूंढने का और आग जलाने का। तो अभी फ़िलहाल जल्दी से लकड़ी ढूंढते हैं और आग जलाते हैं, क्योंकि भाई हाथ इतने सुन चुके हैं भाई, मतलब बिल्कुल जान ऐसा लग रहा है हाथों में जान ही नहीं रही है, मतलब इतने सुन हो चुके हैं लिटरली। तो अभी फ़िलहाल अपना टेंट लग चुका है, जल्दी से अभी लकड़ी वकड़ी ढूंढते हैं, आग वाग जलाते हैं और कुछ पेट पूजा करते हैं, तब जाके थोड़ी राहत मिलेगी। और भाई अभी सर्दी इतनी हो रखी है ना, बिल्कुल जो टेम्परेचर है वो माइनस में जा चुका है। तो अभी भाई संजू भाई क्या बोलते हो, लकड़ी वकड़ी ढूंढते हैं ना तो जल्दी से तो आग वाग जलाते हैं और कुछ।
भाई लकड़ी ढूंढनी पड़ेगी, नहीं तो रात कैसे कटेंगे।
भाई सही बात है, क्योंकि अभी ठंड लिटरली बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत से भी बहुत। अभी टेंट बनाने में हमको करीबन एक घंटा समझ के चलो लग चुका है, क्योंकि भाई आज से पहले कभी ट्राई ऐसा कुछ किया ही नहीं था, तो फर्स्ट टाइम था अपना भी, इसीलिए ज़्यादा टाइम लगा।
फर्स्ट टाइम है यार।
तो बस इसी टेंट के चलते अभी काफ़ी टाइम हो चुका है। तो ये रही अपनी छोटी सी कुल्हाड़ी, जिससे कि अभी हम लकड़ी करेंगे, लकड़ी ढूंढेंगे। वैसे भाई इतनी रात में लकड़ी ढूंढना, ये जो सिचुएशन बनी है ना, ये भी काफ़ी ज़्यादा टफ है, लेकिन क्या करें, आग जलाने के लिए लकड़ी तो चाहिए। तो अभी ढूंढते हैं लकड़ी। है कुछ संजू भाई पता कहाँ मिलेगी लकड़ी वकड़ी?
अभी चलते हैं यार आगे जंगल में, पता अरे जी है
भाई ज़्यादा दूर भी नहीं जाना। वैसे हमने टॉर्च भाई ठीक ठाक ही लाई है, इसकी रेंज काफ़ी दूर तक जाती है, मतलब उजाला काफ़ी दूर तक कर देती है ये। तो ये बात हमने अच्छी की कि हम ये बड़ी वाली बैटरी साथ में ले आए, क्योंकि भाई रात में क्या पता कौन सा जीव कुछ भी हो सकता है ना, सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, इसीलिए सबसे पहले उजाला ज़रूरी रहता है।
है
तो फ़िलहाल अभी रास्ता कुछ इस तरह का है और आगे काफ़ी घने वाले पेड़ हैं भाई, रास्ता काफ़ी डेंजर है, झाड़ी झाड़ नज़र आ रहे हैं भाई पूरे रास्ते में। तो अभी कहाँ पे लकड़ी मिल तो नहीं रही है, कहीं भी दिख नहीं रही
तो चलते हैं यार आगे कहीं ढूंढते हैं लकड़ी, अभी यहाँ तो कहीं मिलेगी।
भाई। अभी कहाँ पे ढूंढें यार, इधर ही कहीं कोई सूखा वाला जो पेड़ होगा ना, उसी की टहनियों से काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे ना लकड़ी नहीं दिख रही है। और आगे भी देख पा रहे होंगे झाड़ ही झाड़ है भाई पूरे उसमें। तो भाई काफ़ी टाइम बाद अभी नीचे यहाँ पे ना थोड़ी बहुत ये लकड़ियाँ मिली हैं। तो भाई ये अभी हमारे लिए ना किसी सोने चांदी से बढ़कर नहीं है, क्योंकि भाई इतनी रात में और इतने घने झाड़ियों के बीच में लकड़ियाँ ढूंढना मतलब बहुत ही खतरनाक वाला टास्क है। तो कुछ इतनी एक लकड़ियाँ यहाँ पे हमें मिल चुकी हैं। अब थोड़ा और आगे चलना पड़ेगा हमें, तो आगे चल के थोड़ी और लकड़ियाँ ढूंढनी पड़ेंगी। हो भाई साहब, एक तो भाई यहाँ पे रास्ता भी काफ़ी खतरनाक वाला है, अभी संजू भाई भी गिरते गिरते बचे हैं, तो बहुत ही रिस्की रास्ता है, ध्यान से चलना पड़ेगा भाई। कहाँ पे है, कुछ दिख रहा है? हाँ भाई वहाँ पे है, वो वाला जो पेड़ है ना, इसकी टहनियाँ चल जाएंगी। तो भाई थोड़ी बहुत लकड़ियाँ थी ना, तो हमने कर रखी हैं, बाकी भाई साहब ये लकड़ियाँ रही तो भी जल्दी से इनको ले चलते हैं भाई टेंट के पास। भाई झाड़ों में बुरी हालत है यार, एक तो समझ नहीं आ रहा ना जाना कहाँ से, रास्ते का भी बिल्कुल पता नहीं चल रहा है भाई। जल्दी से यहाँ से निकलते हैं भाई, कहीं गिर विर ना जाऊँ मैं। तो भाई अभी लकड़ियाँ वकड़ियाँ लेके ना अभी टेंट के पास हम पहुँच चुके हैं। तो जल्दी से ना अभी यहाँ पर आग जलाते हैं क्योंकि हालत भाई बहुत ख़राब हो चुकी है, हाथ बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे ना कांटों पे देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा खून भी निकल आ चुका है। तो भाई ऐसी रात में कोई पागल ही होगा जो night Camping कर रहा है इतनी सर्दी के टाइम में। तो भाई इसके लिए एक लाइक तो ज़रूर से कर देना मेरे भाई। बाकी अभी जल्दी से यहाँ से आग जलाते हैं और कुछ खाने पीने के लिए बनाते हैं। अभी हमने आग जला रखी है और ये जो आग है अभी इन छोटी लकड़ियों में जली हुई है, बस ये जल्दी जल्दी से ना इन बड़ी लकड़ियों में भी फैल जाए आग और ये बड़ी लकड़ियाँ भी अच्छी तरह से जलने लगे। उसके बाद फिर आग सेकने का भी मज़ा नेक्स्ट लेवल होगा। तो भाई अभी फ़िलहाल इस आग को ना बुझने नहीं देना है, अच्छी तरह से पहले इसको जला लेना है, सुलगा लेना है। तो छोटी छोटी लकड़ियाँ डालेंगे। हाँ भाई इसको भी इसमें डाल दो। तो अभी भाई इसको अच्छी तरह से जलने देते हैं। इन बड़ी लकड़ियों में भी आग पकड़ेगी तब जाके थोड़ा आग सेकने का भी मज़ा आएगा। सबसे पहले ना अपने हाथ गर्म कर लो क्योंकि भाई लिटरली मेरे हाथों की तो ना बुरी हालत हो रखी है
अरे मेरे हाथ देख,
भाई, सेम हालत है
मेरे तो ऐसे छिल चुके हैं यार।
अभी सही में गाइस यार टेम्परेचर ना बिल्कुल माइनस के पार जा चुका है। अगर आग ना हो ना तो बंदे की मतलब सुबह तक ना बिल्कुल कुल्फी बन सकती है। तभी हमारी जो आग है ना ये बिल्कुल अच्छी तरह से सुलग चुकी है। बाकी इन बड़ी वाली लकड़ियों में भी लगना शुरू हो चुकी है। तो अभी ना कुछ देर तक तो आग से हिलना नहीं है बिल्कुल भी। अभी यहाँ पे ना संजू भाई ने चाय का भी इंतजाम करना शुरू कर दिया है। वहाँ से अभी थोड़ा बहुत सामान ला रहे हैं, चाय पत्ती वगैरह जो भी है। तो अभी इन्होंने चाय बनाने का जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट कर दिया है। तो अभी चाय वाय पीते हैं, बनाते हैं और साथ में मैगी वैगी भी लाई है। तो फिलहाल मैगी वैगी भी बनाएंगे, खाएंगे। पूरी चाय अभी ना फ्राई पैन को पकड़ के ही बनानी पड़ेगी।
कहाँ तेरा बैग कहाँ यार?
भाई यहीं पे है, साइड में बैग है मेरा। अब जब तक चाय नहीं बनती ना तब तक पूरा ये फ्राई पैन पकड़ के ही रखना पड़ेगा। जल्दी से डाल भाई। तो भाई फ़िलहाल जो अपनी चाय है वो बन के रेडी हो चुकी है। तो अभी इस चाय को ना इन छोटे छोटे कप्स में सर्व करते हैं और अभी चाय पीने का आनंद लेते हैं, क्योंकि इस सर्दी में ना, इस ऐसी ठंड में, दिसंबर की ठंड में चाय पीने का जो आनंद है ना वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल होता है। क्या बोलते हो भाई? ये तो अपना ही ट्राईपोड टिकाने में लगे हुए हैं।
बड़ा मजा आता है।
पता नहीं भाई आज कितना इतना खुश क्यों है। मेरी तो भाई कसम से बिल्कुल फट रही है लिटरली। एक तो ठंड से, दूसरा पूरी रात यहाँ पे गुजारनी है, पता नहीं आगे रात में क्या होने वाला है, क्या क्या होगा।
कोई भी आइडिया नहीं है भाई। तो फिलहाल जल्दी से ना ये चाय वाय पीते हैं, उसके बाद फिर आपसे मिलते हैं।
A few moments later.
दोस्तों अभी अपना खान पान जो था वो अभी हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अभी थोड़ी देर पहले हमने मैगी बनाई थी, वो मैगी खाई, अभी थोड़ा पेट में राहत है। तो अभी फ़िलहाल ये अंडे बचे हुए थे दो, अभी एक संजू भाई को दिया और अभी एक ये उबला हुआ अंडा खुद खा लेंगे। तो फ़िलहाल अभी अपने टेंट की ओर चलते हैं। भाई हमें मिलेगी थोड़ी अंदर घुसने के लिए जगह।
आ जाओ आ जाओ यार आ जाओ।
भाई साहब अपना फर्स्ट टाइम है आज इस टेंट में, मतलब भाई नेक्स्ट लेवल जो फीलिंग आ रही है ना, बिल्कुल खतरनाक वाली आ रही है। भाई कैसा लग रहा है आज की रात हम टेंट में काटेंगे?
अब भाई गुजार के लगेगा।
भाई साहब अभी रात का एक बज रहा है, बाकी लगभग ना आधी रात हमने कंप्लीट कर ली है, बाकी बची हुई आधी रात अब क्या होगा क्या नहीं होगा
अरे हमारे देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहता है भाई हमारा फर्स्ट नाइट का।
फर्स्ट नाइट का। फिलहाल तो अभी ना यहाँ पे मतलब हवा ववा भी कुछ नहीं आ रही है।
हाँ नहीं आ रही यार।
तो ये जो दरवाज़ा टाइप है ना, ये पूरा हम इसको, इसकी जो जिप है वो बंद कर देंगे। बाकी अभी यहाँ खिड़की विड़की भी है पीछे दी हुई, देख सकते हो।
ये बंद वो
और यहाँ पे संजू भाई ने देख लो बल्ब भी यहाँ पे टांग के रखा हुआ है, जिसका कभी कोई फायदा है नहीं वैसे।
बट अरे लाइट वो खत्म हो गया।
तो जला के रखो यार भाई,
खत्म हो गया यार बैटरी।
थोड़ा भी नहीं जल रहा है, देखो भाई थोड़ा बहुत जल रहा है।
वो है जल रहा जल रहा
तो चलो देखते हैं आज की रात काटते हैं इस टेंट के अंदर क्या होता है क्या नहीं। तो भाई अभी सोने के लिए ना सबसे पहले जो ज़रूरी काम है, सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो रहने वाली है कंबल। तो इसमें है अपना कंबल, तो ये निकालते हैं फ़िलहाल। तो भाई अभी ये कंबल तो निकाल बैठे हैं, तो इस बैग को रखते हैं ना यहाँ ऊपर वाली साइड में, ताकि ये तकिया का काम भी दे दे हमें। बाकी ये अपना कंबल है, अभी इसमें ये एक रात गुजारनी है हमें। तो भाई सबसे पहले कंबल वंबल पूरा बिछा लेते हैं संजू भाई, रात काटनी है आज।
भाई ठंड तो नहीं लगेगी यार इसमें।
भाई अब पता ना एक रात गुजार के लगेगा कि किस तरह की ठंड होगी किस तरह की नहीं होगी।
हवा तो नहीं आ सकती यार इसमें से, मुझे नहीं लग रहा।
हाँ भाई जब पूरा बंद कर देंगे ना इसको, फिर इसके अंदर हवा तो मुश्किल है फिलहाल। तो अभी कंबल वंबल भी हमने पूरा निकाल दिया, तो भाई घुसो अब कंबल में। तो भाई फिलहाल अभी ये जो टेंट है वो चारों तरफ से पैक हो चुका है। यहाँ पे जो दरवाज़ा जैसा था वो भी अभी जिप लगा के इसको बंद कर दिया है। तो अभी हवा आने का जो पूरा प्रोसेस था वो ख़त्म हो चुका है। तो अभी देखते हैं रात किस तरह की बीतती है। बाकी अभी आपसे मुलाकात होगी कल की एक प्यारी सुबह के साथ, अगर कुछ अनहोनी ना हुई तो, क्योंकि भाई रात अभी काफ़ी है, कोई पता नहीं है, कोई आइडिया नहीं है आगे क्या क्या होगा क्या नहीं होगा। तो सही रात रही तो मिलते हैं कल की एक प्यारी सुबह के साथ। तब तक के लिए bye, take care and good night.
The next morning.
Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का एक प्यार भरी सुबह से, ठंडी भरी सुबह से। तो अभी भाई जैसे तैसे रात तो काट ली, मतलब भाई पूछना मत अब किस तरह की रात गई है किस तरह की नहीं।
जैसे तैसे रात जो है वो निकल चुकी है और अभी टाइम ना सुबह के सात बज रहे हैं और आज वेदर भी देख सकते हो कुछ इस तरह का हो रखा है। आसमान में आज मैक्सिमम बादल देखने को मिल रहे हैं। बाकी अभी ठंड भाई सुबह और शाम के टाइम में ना तो काफ़ी ज़्यादा ही होती है, वो तो अब बार बार बताने की ज़रूरत तो है नहीं। तो अभी फ़िलहाल अपने संजू भाई की भी जो है सुबह हो चुकी है, तो अभी भाई भी देखो शूज़ वूज़ लगाने में लगे हुए हैं। तो भाई कैसी रात बीती अपनी?
ओपी भाई।
हम्म ज़्यादा ज़ोर से बोलो भाई।
खतरनाक भाई।
भाई काफ़ी चलो कोई नहीं भाई, रात जैसे तैसे कट गई ना, वही बहुत बड़ी बात है। तो अभी सबसे पहले क्या करेंगे, इस टेंट को निकालेंगे, टेंट वेंट को इसको अभी पैक करेंगे, उसके बाद जो भी ये सामान का खिलारा पड़ा है ना इसको पैक करेंगे, देन उसके बाद फिर वापस घर चलेंगे जल्दी से। तो भाई अपनी first overnight camping with this tent तो कुछ इस तरह की गुजरी। I hope आपको आज की ये जो वीडियो है आपको पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई है वीडियो में लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और इंस्टाग्राम का लिंक मैं हमेशा डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप चाहें तो मुझे फॉलो भी कर सकते हो। बाकी मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और नई ऐसी कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।